नमस्कार तू सब कही ज़त औरो क्यों हाल चाल जो शक्ती स्वरूपा मचैल माता को मेरा प्रणाम सर्थल माता की इस पावन भूमी को मेरा प्रणाम आप सब यहाँ डोडा किस्तवार और रामबन के अलग अलग हिस्सों से पहुचे हैं यहाँ आने के लिए आपने घंतों सफर किया है इसके बावजूद आपके चहरे पर ठकान का नाम और निशान नहीं दिखरा और चारों तरफ जोशी ही जोश है और मैं देख रहा हूँ हमारी बेहने बेटिया इतनी विशाल संक्या में हमें आशिरवाद देने आई है मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ आपका ये प्यार आपके आशिरवाद मैं दो गुने तीन गुने आपके लिए देश के लिए महनत करके चुकाऊंगा हम और आप मिल करके एक सुरक्षित और सम्रद्द जम्मो कश्मीर का निर्मान करेंगे और ये मोदी की गारंटी है साथियों इस बार जम्मो कश्मीर का चुनाव जम्मो कश्मीर का भाग्यत तै करने वाला है आजादी के बाद से ही हमारा प्यारा जम्मो कश्मीर विदेशी ताकतों के निशाने पर आ गया इसके बाद इस खुपसुरत राज्य को परिवार वादने खोखला करना शुरू कर दिया यहाँ जिन राजनितिक दलों पर आपने भरोसा किया उन्होंने आपके बच्चों की चिंता नहीं की उन्हों राजनितिक दलों ने सीर्पार सिरप अपने बच्चों को आगे बढ़ाया जम्मु कश्मीर के मेरे नवजवान आतंक बाद में पिस्ते रहे और परिवार वाद को आगे बढ़ाने वाली पार्टिया आपको गुम्रहा करके मोज काट पी रही इन लोगों ने जम्मु कश्मीर में नए नेत्रुत्व को कही भी कभी भी उभरने ही नहीं दिया आप भी जानते हैं यहां पंचायत के चुनाव 2000 के बाद नहीं हुए थे यहां BDC के चुनाव कभी भी नहीं हुए थे DDC के चुनाव भी कभी नहीं हुए थे दसकों तक यहां परिवारबाद ने यहां के बच्चों को यहां के होनहार नवजवानों को आगे नहीं आने दिया और इसलिए ही 2014 में सरकार में आने के बाद मैंने जम्मू कश्मीर में नव जवानों की नई लीडर्शिप को आगे लाने का प्रयास किया है फिर 2018 में यहां पंचायत के चुनाव कराए गए 2019 में BDC के चुनाव हुए और 2020 में पहली बार BDC के चुनाव कराए गए और यह चुनाव क्यों कराए गए ताकि जम्मू कश्मीर में डेमोक्रसी ग्रास रूट तक पहुचे यहां के मेरे युवार जमूरियत की कमाल संभालने के लिए आगे आए यही मेरी कोशिस थी लोकल बॉड़ी के इलेक्शन के बाद जम्मू कश्मीर में तीस पैंतिस हजार नए नौजवान राजनीती में आए जम्मू कश्मीर की कमान समाड़ी बीते सालों में जम्मू कश्मीर में विकास का नया दौर आया है तो इसका क्रेडिट इनी नव जवानों का है मैं आज जम्मू कश्मीर की युवा को चाहे वो बेटी हो बेटा हो उनके जोश उनके जज़बे को सेल्यूट करता हूँ साथियों जम्मू कश्मीर का इस बार का विदान समाद चुनाओ तीन खांदानों और जम्मू कश्मीर के नव जवानों के बीच में है एक तरफ तीन खांदान है और दूसरी तरफ सपने लेकर के निकल पड़े जम्मू कश्मीर के मेरी नव जवान बेटे बेटिया है ये तीन खांदान एक खांदान कॉंग्रेस का है एक खांदान नेशनल कंफरेस्ट का है एक खांदान पीड़ी पी का है जम्मू कश्मीर में इन तीन खांदानों ने मिलकर आप लोगों के साथ जो किया है वो किसी पाप से कम नहीं है ये तीनों खांदान जम्मू कश्मीर को दसकों दसक तक बरबादी देने के जिम्मेदार है इन तीन खांदानों ने यहाँ करप्शन को बढ़ावा दिया इन तीन खांदानों ने यहाँ जमीन कबजा करने वाले गिरोहों को बढ़ावा दिया छोटी छोटी सुविधाओं के लिए आप लोगों को तरसाया गया तड़पाया गया सरकारी नोकरियों में सिरफ उनी लोगों को भर्ती किया गया जो यो इन तीन खानदानों के खास थे इन तीन खानदानों ने ही यहाँ अलगाव और आतंग के लिए जरूरी जमीन तयार की और इसका फाइदा किसे ने उठाया देश के दुश्मनों ने ये लोग आतंग वाद को इसलिए पाल पोस रहे थे ताकि इनकी अर्बों खर्बों की दुकान चलती रहे इनके गुनाहों की बज़र से हमारे हजारों बच्चों की यहाँ जान चली गई ये चंद्रभागा गाटी ये सालों साल चले आतंग के खुन खराबे के उस दौर की गवा रही है आप याद करिये वो समय जब दिन ढंगते ही यहाँ अगोशित कर्फ्यू लग जाता था सारी दुकांदारी ठप सारा कामकाज ठप हालत ये थी कि तब कॉंग्रेस सरकार के केंद्र सरकार के ग्रह मंत्री तक लाल चोग जाने से डरते थे साथियों जम्मू कश्मीर में आतंकवाद अब अपनी अंतीम सांसे गिंदहा है पिछले दस साल में जम्मू कश्मीर में जो बढ़लाव आया है वो किसी सपने से कम नहीं है जो पत्थर पहले पुलीस और फोच पर फैंकरे के लिए उठते थे उन पत्थरों से नया जम्मू कश्मीर बन रहा है और ये सब कुछ किसने किया है किसने किया है ये मोदी ने नहीं किया ये जम्मू कश्मीर के डोड़ा के आप लोगों ने किया है आपके इसी विष्वास को आगे बढ़ाते हुए जम्मू कश्मीर भाजपाने आपके लिए एक से बढ़कर एक संकल पलिये है साथियों आज ही हमने तीकागाज टफलू जी को याद किया है उन्हें इस तरफ धांजली दिये तीन दसक से जादा हो गए इसी दिन हमारे टफलू जी को आत्म कवादियों ने शहीद किया था उनकी हत्या के बाद कश्मीरी पंडितों के साथ अत्याचार का एक अंतहीन सिलसिला चला यह भाजपा है जिसने कश्मीरी पंडितों के आवाज उठाई उनके हित में काम किया मैं जम्मू कश्मीर भाजपा को बदाई दूँगा उन्होंने कश्मीरी हिंदों की वापसी और पुनर्वाद के लिए टीका लालत अप्रूव स्कीम बनाने का एलान किया है इसे कश्मीरी हिंदों को उनका हक दिलाने में तेजी आएगी भाजपा ने आतंकबाद के सभी पिडितों को नियाय दिलाने के लिए वाइट पेपर लाने का भी फैसला लिया है और साथियों भाजपा सिर्प कहती है ऐसा नहीं है करके दिखाती है यहां मंच पर हमारी बेटी शगून बैठी है इनके पीता और चाचा दोनों को आतंकबादियों ने मार ला था अब भाजपा ने आतंकबाद पीडित इस बिडिया को टिकड दिया है बेटी शगून सिर्फ केंडिडेट है ऐसा नहीं यह आतंको खत्म करने के भाजपा के मजबूत इरादों की जीती जाती तस्वीर है साथियों जिनराजरितिक दलों ने बरसों तक जम्मु किश्मीर पर राज किया उन्हों ने आपके बच्चों के भविश पर कभी धान नहीं दिया आप याद किजिए यहाँ पहले एक एक स्कूल खोलने के लिए आपको कितना संगर्श करना पड़ता था आपको एक स्कूल एक कॉलेज खलवाने के लिए भी आंदोलन करना होता था एक छोटी सी सडक बनवानी हो पानी की टंकी बनवानी हो आपको आंदोलन किये बिना पुलीस की लाठी खाये बिना कोई सुनने को तयार नहीं था कई कई साल लग जाते थे लेकिन कुछ नहीं होता था Medical College, Engineering College ये सब खुलना तो यहां किसी बड़े सपने से कम नहीं था आज जब आप यहां से घर जाईएगा तो इत्मिनाम से जरूर सोचिएगा कि क्यों आपके बच्चों को इन सबसे महरूम रखा गया जिने आप अपना समझते रहें उन्होंने आपको कभी अपना माना ही नहीं है आप तो उनके लिए सत्ता तक पहुँचने की सीड़ी मात्र थे साथियों यह मोदी है जो आपके बच्चों की चिंता करता है आपके भविश्य की चिंता करता है मैं चाहता हूँ कि जम्मू कश्मीर के हर बच्चे को अच्छी पढाई मिले मैं चाहता हूँ यहां का हर बच्चा खुब आगे बड़े इसलिए बीते चार-पांच साल में ही भाजपास सरकार ने यहां अनेकों नए स्कूल खोले हैं बहुत सारे कॉलेज बनवाए हैं आप भी देखिए दोड़ा के मेडिकल कॉलेज की डिमान कब से थी वो अब जाकर के पूरी हुई है एक समय था जब यहां के नवजवान अच्छी पढाई के लिए देखिए के दूसरे राज़े में जाने के लिए मजबूर थे आज मेडिकल कॉलेज हो एमस हो आयाइटी हो जम्मु कश्मीर में सीटे कई गुणा बढ़ाई गई है अब जम्मु कश्मीर हमारी भाज़पा जम्मु कश्मीर एकाई ने पंडित प्रेमनात डोगरा रोजगार योजना का एलान किया है इसके तहट यहां रोज़गार के लाखों नए आउसर बनेंगे राज में भाज़पा सरकार बनी तेहां कॉलेज जाने वाली वाओं को ट्रेवलिंग एलाउंस भी दिया जाएगा आथियों भाज़पा एक ऐसा जम्मु कश्मीर बनाने जा रही है जो जम्मु कश्मीर टेरर फ्री होगा और टूरिस्ट के लिए स्वर्ग होगा मुझे पुराने दिन याद आते हैं यहां के लोग खास तौर पर बदरवा के साथी बड़ी काभी उनसे मुलाकाते होती रहती थे तो बड़े गर्व से कहते थे किसी समय कि मोदी जी यहां फलारा फिल्म की शुटिंग होती थी मोदी जी वहां फार फिल्म की शुटिंग शुटू होता लेकिन आतंगबाद बढ़ने के बार यहां फिल्म वालों का आना बंद हो गया पिछले दस वर्षों की मेहनत के बार अब यह हालत भी बदलते नजर आ रहे हैं यहां देशी नहीं दुनिया भर से फिल्म वाले शुटिंग करने आएं हम ऐसी व्यवस्ता बना रहे हैं इसके लिए नई फिल्म पॉलिसी भी बनाई गई है मेरा जम्मू कश्मीर अब फिर फिल्मों में चाहेगा दुनिया में चाहेगा मुझे खुशी है कि अब यहां होटल रिस्तरा धाबे सभी गुलजार रहने लगे हैं लाखो लाख तुरीस हर साल आ रहे हैं मुझे लोग बताते हैं कि यहां बद्रभा में बड़े बड़े होटल बनने लगे हैं मेरे भाई और बहनों यहां तुरीजम का और विस्तार हो आप लोगों के लिए आना जाना भी और आसान हो इसके लिए केंद्र की भाजपा सरकार यहां कनेक्टिविटी को भी मजबूत कर रही है चेनानी नासरी टनेल हो बनिहाल काजी गुन टनेल हो नए पूल नए फ्लाइ ओवर इस खेत्र की पहचान बन रहे हैं आप याद करिए पहले जम्मू से रामबन और बनिहाल जाने में छे छे आठार गंटे लग जाते थे अब लोग बताते हैं कि जम्मू से बनिहाल तीन गंटे में और जम्मू से स्रीनगर पांच-छे गंटे में पहुंच जाते हैं हम जम्मू कश्मीर के अंच्विये हिस्सों को भी रेल से जोट रहें जिला रामबन, डोडा, कितवाट और कश्मीर गाटी के लोग भी सीधे दिल्ली तक रेल से पहुंच सके हम आपका ये सपना पूरा करके रहेंगे बहुत जल्द ही दिल्ली से रामबन होते हुए ट्रेन श्री नगर तक जाने वाली है रेलिवे लाइन का काम पूरा हो गया है स्टेशन बनकर तयार है और ट्रायल भी शुरू हो गया है बहुत जल्द ही ये हिस्सा भी रेलिवे द्वारा पूरे देश से जुड़ जाएगा साथियों यहां गडिप से गडिप परिवार को बहतर सिख्षा मिले बहतर इलाज मिले ये हमारा संकल्प है जम्मु कश्वीर देश का वो राज्य है जहां हर परिवार को पाँच लाख रुपे तक का मुप्त इलाज मिलता है अब जम्मु कश्वीर भाजपा ने हर गडिप परिवार को साथ लाख रुपे तक मुप्त इलाज देने का एलान किया है साथियों महिलाओं के जीवन से परेशानी कम से कम हो ये भी भाजपा की प्राथ मिखता है बीते वर्षों में जम्मु कश्वीर के दूर सुदूर के गाउं तक भी नल से जल पहुँचा है बिजली पहुँची है मोबाइल के टावर पहुँचे है इससे भी माताओं बहनों का जीवन आसान हुआ है जम्मु कश्वीर भाजपा ने परिवार की सबसे बड़ी महिला उसके खाते में हर साल अठारा हजार रुप्य जमा करने की भी गोशणा की है ये पैसा हर परिवार को अपनी आबदी बढ़ाने के लिए नए साधन नए समाधान देगा साथियों यहां इक शेत्र को परपल रिवालुशन यानि बैंगनी करांती के लिए जाना जाता है लेवेंडर की खेती ने यहां छोटे किसानों का जीवन बदल दिया है भाजपा सरकार छोटे किसानों के हीतों के साथ खड़ी है अभी तक जम्मु कश्मीर के किसानों को पी-एम सम्माद निदी के छे हजार रुपया मिलते रहें अब यहां भाजपा की टीम ने इसको दस हजार रुपय करने का एलान किया है साथियों जम्मु कश्मीर में रहने वाला कोई भी व्यक्ती चाए वो किसी भी मजहम का हो किसी भी आद्स्ता से जुड़ा हो किसी भी वर्ग का हो भाजपा की प्रात्विक्ता है आपके हर अधिकार की रख्षा की गारंटी मोदी ने दी है जम्मु कश्मीर को पूर्ण राज़ का दर्जा देने का काम भी भाजपार सरकार ही करेगी लेकिन आपको ऐसे लोगों से सावदान रहना है जो अपने स्वार्थ के लिए आपका अधिकार छिन्ते रहे है आपने देखा है आज के लिए लोग संविधान को अपनी जेब में रखते हैं संविधान की किताब कोई सम्मान नहीं जेब में रख दो और ये दिखावा क्यों कर रहे है अपने काले कारणामों को छिपाने के लिए कर रहे है हकिकत क्या है ये जम्मू कश्वीर का बच्चा बच्चा जानता है इन लोगों ने बाबा सहाब के बनाए समिधान की आत्मा को नोच दिया था वरना क्या कारण था कि हमारे जम्मू कश्वीर में दो सम्विधान चलते थे क्यों जम्मू कश्वीर के लोगों को वो हक नहीं मिलता था जो बाकी देश में मिलता था यहां मारे पहाडी भाई भायन मैं देख रहा हूँ यहां यह क्या कारण है कि इतने साल तक उनको आरक्षण नहीं मिला जम्मू कश्वीर में यह ऐसी ऐसी ओविसी का नाम तक नहीं लेते थे इतनी पीडिया गुजरने के बाद उनको भाजपा ने आकर के भाजपा सरकार ने आरक्षण दिया आज ऐसे अनेक साथी है जिनको पहली बार वोट डालने का हक मिला है भारक का समिधान हर किजी को वोट का अधिकार देता है यह समिधान को जेब में लेकर गए घुमने वालोंने 75 साल तक आप मैंसे कुछ लोगों को वोट देने का अधिकार जीन लिया था साथ को मैं जम्मू कश्मीर की सभी माता और बेहनों से भी कहूंगा इन्होंने इतने दसत वक तक आपको भी दोखा ही दिया इन्होंने ऐसे कानून मनाए कि आपको अपनी ही जमीन पर बेगाना कर दिया गया मैं सभी मुस्लिम बेहनों बेटियों को भी एक बात याब देलाना चाहता हूँ जब हमने तीन तनाद को खत्प करने का सानून बनाया तो Congress, National Conference और PDP ने ही इसका विरोध किया था यह आपके हिमायती नहीं है यह सिर्फ अपने खांदान का हीच सोचते है साथ्यों आपके सामने Congress और National Conference की गोस्राइबी है और भाजपा का संकल्प पत्र भी है आपके लिए जानना जरूरी है कि यह लोग कहके आ रहे हैं और उसका नतीजा क्या होगा नेशनल कांफरनंस पीडीपी और कॉंग्रेस आर्टिकल 370 को वापस लाना चाहते हैं आपके लिए इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होगा यह तीन खांदान मिलकर पहड़ी समाज का आरक्षण फिर छिन लेंगे जम्मू कश्मीर में अनेक लोगों को वोटिंग का जो हक मिला है वो भी छिन लिया जाएगा 35A वापस आई तो माताओ बेहनों के हकों पर फिर वही पुरानी पाबंदी लग जाएगे आप याद रखिये इनके गोशना पत्र लागू हुए तो फिर स्कूल जलने लग जाएगे फिर बच्चों के हाथ में पत्थर होंगे फिर हड़ताले होगी कारोबार पड़ताले लगेंगे नव जवान बेरोजगार गुमेंगे क्या आप इनको वो खौफणाक देन वापस लाने देंगे क्या साथियों यह संविधान की बाते करते हैं और नफरत की दुकान पर महबत की दुकान का बौड लगा करके गुमते हैं मैंने आज अख़बारों में पढ़ा लोग तंत्र का एक महत्वपन पीलर होता है हमारा स्वतंत्र मिडिया आज एक ख़बर पढ़ी अमेरिका गए हुए भारत के एक अख़बार के प्रतिनीदी को अमेरिका में जूश प्रकार उसके साथ जुल्म किया गया उसने अपनी पूरी कहानी पब्लिक के सामने रख दी अमेरिका की धरती पर हिंदुस्तान के एक बेटे को वो भी एक पत्रकार को और वो भी भारतिय सम्विधान के रक्षा के लिए काम करने वाले पत्रकार को कमरे में बंद करकर के उनके साथ जो व्यवार हुआ है क्या ये लोग कंत्र को संविधान की बर्यादाओं को हुजा करने वाले वेशे क्या अमेरिका की धर्ति पर भारत के प्रत्रकार की पिटाई करके क्या भारत की प्रतिष्टा बढ़ा रहे हो आपके मुँ में संविधान सब्द शोपा नहीं देता है भाईयों भाणों आपको कॉंग्रेस के जूठे वायद्वा से बहुत सावदान रहना है कॉंग्रेस क्या करती है कैसी सरकान चलाती है इसका उदारन आप पडोस में देख रहे हैं पडोस में हिमाचल में सरकार बनाने के लिए वोट पाने के लिए इन्होंने ऐसे ऐसे वादे करके सरकार बना दी कि पूरे राज्य को बरबाद कर दिया आज वहाँ छोटा सा राज्य हर कोई सडक पर है वहाँ रोड पानी बिजली सब काम ठप पड़े हैं करमचारियों को सेलरी नहीं मिल रही है मंगई चरम पर है नवजमानों की भरतिया बंद है मैं आपसे कह रहा हूँ कि कॉंगरेट भारत की सबसे बेईमान और दोखे बाज़ पार्टी है और कॉंगरेट का सही खांदान भारत का सबसे प्रस्ट परिवार है आपको इन से सावधान रहना है यह ऐसे लोग है जो सरकारी तीजोरी के दम पर चुनाव जीतने के लिए बेईमानी के हर्टकंडे अपनाते हैं यह लोग जनता को मुसिबत बढालते हैं यह अपनी नीतियों के दम पर चुनाव में नहीं जाते जब मैं देश को सतर कर रहा था इनके खतरनाक एदार्दों से सावधान करा रहा था तब यह सारे लोग मिलकर मेरा मखाल उडाते थे मुझे गालिया देते थे और आज पुरा देश देख रहा है कॉंग्रेस सासिद राज्यों में इतने कम सबब है कितनी बड़ी बड़ी मुसिबते खड़ी हो गई है और उनके पापों के काँ खड़ी हुई है साथ यह कॉंग्रेस की सोच क्या है उनकी नियत क्या है कि उनके अदेश की बातों से भी साफ हो जाता है वो यहां आकर क्या बाते करते है मैं यहां आकर क्या कह रहा हूँ कि हम यहां यह काम करेंगे वो काम करेंगे यहां क्या लोगों कि भलाई की यह करता हूं कि नहीं करता हूं उन्होंने क्या कहा मों हमका हंकार देखिए अगर हमें 20 सिंटे ज्याधा आती तो यह मोधी hilarious B.J.P. के समनेता जेल में होते क्या आप लोगों को जेल में भेजने के लिए सरकार बनाना चाहते हो कि जनता जरार्वन का भला करने के लिए सरकार बनाना चाहते हो क्या यही एक एजंडा है क्या आपका 2014, 2019, 2024 60 साल के बाद तीन बार देश की जंता ने में सेवा करने का बोका दिया लेकिन हम सरकार लोगों को जेल में डालने के लिए नहीं चलाते है हम सरकार देश में प्रिस्पाचार को नस्ट करने के लिए चलाते हैं हम सरकार देश के सामाने मानवी की बलाई के लिए चलाते हैं साथियो जब कोई positive सोची न हो तो फिर उनके लिए जेल में बन करने के सिवाए इको एज़न्डा नहीं होता है वो जम्मू कश्मीर की भलाई के लिए दो बात बता के जाते हैं लेकिन वोनों ने तो जेल भेजने की बाते करके गए है साथियो ये नफरत दिखाने से ज़्यादा और कुछ सोच नहीं सकते इनकी नफरत का सिकार जम्मू भी रहा है कॉंग्रेस और निस्नल कॉंफरंस हमेशा जम्मू के साथ बेदबाव किया है डोडा के साथ बेदबाव किया है पूरे छेत्र के साथ बेदबाव किया है इन लोगोंने महराजा हरी सी और दूसरे राजाओं के लेकर कैसी कैसी टिपनिया की है वो भी आपने सुनी है यह सिर्फ महराजा का नहीं सभी डोगरों का अपमान है और मैं जानता हूँ जम्मू कश्मीर के लोग यह अपमान कभी नहीं सहेंगे साथियों भाजपा का संकल्प और आपका साथ ही शांती सुरक्षीत और सम्रद जम्मू कश्मीर बनाएगा इसलिए 18 सितंबर को भाजपा के सभी उमिद्वारों को यहां मंच पर बैटे हुए मेरे उमिद्वारों ते चहता हूँ सब आगे आजाएं आगे खड़े हो जाएं उमिद्वार सारे खड़े हो जायागे जो वहीं हां खड़े हो जाएं इन सम्मेरे साथियों को जिता करके भारी मौमत से जिता करके सब के सब को विदान सबा में बेजना है मैं एक मिनिट उनके बीच जा करके बनाई दे करके फिर यहां कर मेरा पाशन करता हूँ मुदे विस्वाद है इस बार आप लोग सभाज चुनाओं से भी और जादा वोटिंग करेंगे पुराने सारे रिकॉर्ड तोड़ देंगे इसी भरोकसे के साथ मैं आप सभी को इतनी विशाल संग्या में आ करके हमें आशिरवाद देने के लिए आदर पुर्वका आप सबको नमन करता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की इतनी ताकत से बोलिये कि नफरत की दुकान के सारे बौड उखड करके रह जाए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद हम सब चंद्रभागा के निवासी हमारे पूरे विश्व के सबसे लोग प्रियन नेता जो आज सम्द्रभागा निवासीं को आशिरवाद देने के लिए आये हैं इसके लिए हम इन सब इनको धन्यवाद करते हैं हम सब इनके आभारी हैं कि इनके पावन कजम इस धर्ती पर पड़े और हम सब चंद्रभागा निवासीं का इनुने मार्क दर्शन किया धन्यवाद जै हिन जै भारत